दोस्तों, मुझे पता है आप सब लॉकडाउन में बोर हो रहे हैं तो मैं आपकी बोरियत दूर करने के लिए लाया हूँ Hello app, India's leading social media platform. Hello app पे आपको मिलेंगे trending news, funny, educational, cooking, dance और भी बहुत सारे वीडियोस। इसके अलावा latest updates of your favourite celebrities. तो देर किस बात की है, अभी डाउनलोड करो हेलो ऐप और करें अपनी बोरियत का खात्मा।
हिंदुस्तानी बहू, कोकिला देवी और उसका पूरा परिवार इंग्लैंड के लंदन शहर में सेटल्ड था। लेकिन कोकिला देवी अपने बेटे की शादी किसी हिंदुस्तानी लड़के से करवाना चाहती थी, इसलिए वो बहू देखने अपने बेटे और पति के साथ इंडिया आ जाती है। क्या कोकिला को उसकी मनपसंद बहू मिल पाएगी? चलिए देखते हैं।
आइए आइए आंटी जी, कहिए सफ़र कैसा रहा? हवाई जहाज़ में कोई तकलीफ़ तो नहीं हुई? बैठने की जगह तो मिल गई थी ना? क्या है ना, पिछली बार जब मैं इंग्लैंड से आया था तो मुझे बिल्कुल जगह नहीं मिली। फिर क्या था, मुझे पायलट के साथ कैबिन में बैठ कर आना पड़ा। क्या कह रहे हो बेटा? हाँ अंकल जी।
क्या आप भी इसकी बातों में हाँ में हाँ मिला रहे हैं? इसकी बातों से साफ पता चलता है कि ये कभी हवाई जहाज में नहीं बैठा। इसने अपनी जिंदगी में हवाई जहाज सिर्फ टीवी और फिल्मों में ही देखा है।
वैसे अंकल जी, अगर आप मुझे पहले फ़ोन कर देते तो मैं आप लोगों की टिकट बुक करवा देता। मेरा मामा केयर इंडिया फ़्लाइट में कंडक्टर का काम करता है ना।
ये क्या जी, आपको पूरे इंडिया में शादी करवाने वाला दूसरा ब्रोकर नहीं मिला क्या? <laughs> अच्छा बेटा, एक बात बताओ, तुम्हारी शादी हो गई है?
जी नहीं आंटी जी, अभी तक कोई अच्छी लड़की नहीं मिली।
सुन लिया, अपने खुद की शादी तो करवा नहीं पाया, मेरे बेटे की शादी क्या करवाएगा? अगले दिन ब्रोकर उन सभी को शर्मा जी के यहाँ ले जाता है। परदेसी परदेसी जाना नहीं, मुझे छोड़ के, मुझे छोड़ के परदेसी। अरे बस बस बस। शर्मा जी, ये क्या है? <laughs> बहन जी, मेरी बेटी को बचपन से ही गाने का शौक है, ये भजन भी बहुत अच्छा गाती है। बेटी, जरा एक अच्छा सा भजन तो गा के सुनाओ। अ- अरे नहीं नहीं, बस बहुत हो गया। मैं अपने बेटे के लिए बहू ढूंढ रही हूँ, अगली इंडियन आइडल नहीं। चलिए चलते हैं जी। अगले दिन वे सभी नैना नाम की लड़की को देखने आते हैं। नैना saas bahu टीवी सीरियल की बहुत बड़ी फैन थी। क्या मेरी शादी, मेरी शादी, मेरी शादी? अरे ये इस तरह एक ही बात को तीन बार गर्दन घुमा घुमा के क्यों बोल रही है?
<laughs> आंटी जी, ये saas bahu सीरियल की बहुत बड़ी फ़ैन है।
अरे तेरा सत्यानाश हो ब्रोकर, चल नाश पीटे, चल भाग यहाँ से, दोबारा अपनी शक्ल मत दिखाना। ब्रोकर दुम दबाकर वहां से भाग जाता है।
आखिर ये ब्रोकर यहाँ से भागा क्यों? कहीं इसमें किसी की चाल तो नहीं? क्या मैं इन लोगों को पसंद आ रही हूँ? अभी तक इन लोगों ने टेबल पर रखे समोसे नहीं खाए। आखिर इनके दिमाग में चल क्या रहा है? सावित्री, ये तेरी बेटी नैना ही है ना? जी हाँ, मैं ही हूँ नैना। अरे ठीक है ठीक है, लेकिन तू खड़ी क्यों हो गई और इतनी जोर से क्या बातें कर रही है? क्या मतलब क्या मतलब क्या मतलब? अरे क्या मतलब से तो आगे बढ़।
<laughs> मॉम, तो ये है आपका बहू का कलेक्शन, एक से बढ़कर एक लड़कियाँ हैं।
लेकिन कोकिला हार नहीं मानती। चाहे कुछ भी हो जाए, मैं अपने बेटे की बहू लिए बिना लंदन वापस नहीं जाऊंगी।
मैंने सुना है कि चड्ढा साहब की बेटी सूजी बहुत ही सुंदर और गुणवान है। कल हम उसे देखने चलते हैं।
अगले दिन कोकिला अपने पति और बेटे के साथ चड्डा साहब के यहाँ पहुंचती है।
आइए आइए, मैं सुबह से आप लोगों का इंतजार कर रहा था। अरे सुनती हो भाग्यवान, हमारी बेटी को देखने लड़के वाले आ गए हैं। सूजी बेटी को ले आओ।
<laughs> सूजी, ये कैसा नाम है? सूजी का हलवा, सूजी की पानी पूरी तो सुना था, लेकिन लड़की का नाम पहली बार सुन रहे हैं।
<laughs> हमने तो इसका नाम सुजाता रखा था, लेकिन इसने अपना नाम खुद ही बदलकर सूजी रख लिया। बड़ी टैलेंटेड है मेरी बेटी। <laughs>
सूजी जैसे ही सबके सामने आती है, कोकिला उसे हैरानी से देखती है। हेलो आंटी जी। सूजी का पहनावा देख कोकिला अपने पति से कहती है, अरे ये इसने कैसे कपड़े पहन रखे हैं? लड़के वालों के सामने भला कोई लड़की ऐसे आती है क्या?
हाँ तुम सही कहती हो, ये तो खाली हाथ आ गई। चाय, बिस्किट, समोसे कुछ भी लेकर नहीं आई।
हे भगवान, दिन ब दिन आपकी जबान चटोरी होती जा रही है। अब जरा चुप भी रहिए। कहिए आप लोग क्या पीना पसंद करेंगे, चाय या कॉफी? मैं अभी जोमेटो से ऑर्डर कर देती हूँ, साथ में कुछ नाश्ते के लिए भी। <laughs> बेटी, चाय नाश्ता तुम खुद क्यों नहीं बनाती? और नो, किचन में काम करके मुझे अपनी स्किन खराब करनी है क्या? हम घर में खाना नहीं बनाते, हमारे यहाँ दोनों टाइम का खाना बाहर से आता है।
<laughs> हमारी बेटी पूरी मॉडर्न है, मॉडल। हाँ, इंग्लिश मीडियम स्कूल में पढ़ी है, फुल इंग्लिश बोलती है जी। इसका रहन सहन तो सब अंग्रेजों जैसा है। बस ये समझ लीजिए कि ये गलती से इंडिया में पैदा हो गई है। <laughs>
आप बिल्कुल सही कह रही हैं, आपकी बेटी तो अंग्रेज़ों से भी ज़्यादा अंग्रेज़ है। माफ़ करना, मुझे अपने बेटे के लिए एक सीधी साधी समझदार घरेलू लड़की चाहिए।
तीनों वहां से जाने लगते हैं। कोकिला गुस्से में बड़बड़ाने लगती है।
हे भगवान, ये क्या हो रहा है? हिंदुस्तान में अच्छी लड़कियों का अकाल पड़ गया है क्या? रोज अजीबो-गरीब लड़कियां मिल रही है। लगता है मेरा बेटा कंवारा ही रह जाएगा।
तभी कोकिला दरवाजे की सीढ़ियों पर लड़खड़ाकर गिर जाती है।
आ, आ, हाय मर गई मेरा पैर।
तभी पास खड़ी पूर्णिमा नाम की लड़की दौड़कर कोकिला के पास आती है।
रुकिए आंटी जी, पैर सीधा रखिए। कुछ नहीं, मामूली सी मोच है, मैं अभी इसे ठीक कर देती हूँ। आ आ आ ऐसे बस हो गया आंटी जी। ओ, आ, अब कैसा लग रहा है? वाह बेटी, तुम्हारे हाथों में तो जादू है।
अरे कोई जादू वादू नहीं है, ये तो एक डॉक्टर है।
कोकिला को पूर्णिमा एक नजर में पसंद आ जाती है।
<laughs> भगवान के घर देर है अंधेर नहीं। बस अब तो यही लड़की मेरी बहू बनेगी।
बस फिर क्या था, कार्तिक और पूर्णिमा भी एक दूसरे को पसंद कर लेते हैं और बड़ी धूमधाम से दोनों की शादी हो।